36 गर समचार के सभी दर्शकों को नमस्कार आज हम बात करेंगे मजदूर दिवस के बारे में क्यों मनाया जाता है मजदूर दिवस मजदूर दिवस के मौके पर हम आपको मजदूर के आच खास बाते बताएंगे तब तक के लिए देखते रहे हमारे 36 गर समचार को एक मई को दुनिया के कई देशों में अंतरराष्ट्री स्रमिक दिवस मनाया जाता है। इन दिन को लेवर, डे, मई दिवस, स्रमिक दिवस और मजदूर दिवस भी कहा जाता है। ये दिन पूरी तरह स्रमिकों को समर्पित है। इस दिन भारत समेत कई देशों में मजदूर दिवस के उपलब्दियों को और तेश के विकास और उनके युगदानों को सलाम किया जाता है यह दिन मजदूरों के सम्मान उनकी एक्ता और उनके हक के समर्थन में मनाया जाता है इस दिन दुनिया के अस्सी से अधिक देशों की छुट्टी होती है इस मौके पर मजदूर स हुई शुरुवात अंतर्राष्टी मजदूर दिवस की शुरुवात एक मई 1886 को अमेरिका में एक आंदोलन से हुई थी शुरू इस आंदोलन के दवरान अमेरिका में मजदूर काम करने के लिए आठ घंटे का समय निर्धारित किया जाने को लेकर आंदोलन पर चले गए थे एक मई 1886 के दिन मजदूर लोग रोजाना 15-15 घंटे काम कराये जाने और सोसड के खिलाप पूरे अमेरिका में सडको पर उतर आये थे इस दवरान कुछ मजदूर पर पूलिस ने गोली चला दी थी जिसमें एक मजदूर की मौत हो गई थी और सव से ज्यादा लोग घायल हो गए थे इसके बाद 1889 में अंतरराष्टिय समाजवादी सम्मेलन के कर्मिकों को अवकास रहेगा इसी के सहीत भारत सहीत दुनिया के तमाम देशों में काम के लिए 8 घंटे निर्धारित करने के निव पड़ी दूसरी बात यह है कि भारत में मजदूर दिवस के सुरुवात चन्याई में एक मई 1923 में हुई भारत में लेबर किसान पार्टी आप हिंदुस्तान ने एक मई 1923 को मदरास में इसकी शुरुवात की थी तीसरी बातिया है कि आज के दिन दुनिया के मजदूरों के अंस्चित काम के घंटों को 8 घंटे में तब्दिल किया गया था मजदूर वर्ग इस दिन पर बड़े-बड़े रैली वकारेकरम का लखंड़न किया जाता है निसमय मजदूरों के लिए कल्यार कई योजनिय की घोशनाय की जती है तीवी अकबार और रेडियो जैसे प्रसाराण माध्यमों द्वारा मजदूर जागरित के लिए प्रेक्रम प्रसारित किया जाता है चाउथी खास बातिया है कि भारत में लेबाडे को अंतरराश्टी स्रमिक दिवस, मई दिवस, कामगर दिवस, इंटरनेशनल वरकर डे, वरकर डे भी कहा जाता है पाच्वी खास बातिया है कि अंतरराष्टी मजदूर दिवास 2019 के थिम समाजिक और आर्थिक उत्थान के लिए मजदूर वर्गा एक हो